ओके बच्चों, हम लोग फ़र्स्ट ईयर mathematics की वो एक्सरसाइजेस देखेंगे जो कि आप लोग कर कर तकरीबन 75-80% नंबर हासिल कर सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स के मैसेजेस आ रहे थे तो आ, और ये भी कहा जा रहा था कि सर फेडरल बोर्ड के जो पेपर्स हो रहे हैं या पिंडी बोर्ड के जो पेपर्स हो रहे हैं उसमें जो आपने क्वेश्चन मार्क करवाए अगर वो नहीं आते तो हम क्या करेंगे। तो आप ये करेंगे कि आप लोग ये जो मैं एक्सरसाइजेस बता रहा हूँ फ़र्स्ट ईयर जो mathematics की किताब है उसमें तकरीबन आप लोगों की 75 टू 80 एक्सरसाइजेज हैं। तो आ, मैंने ये इस तरह डिज़ाइन किए कि आप लोग 26 या 27 एक्सरसाइजेस कर कर आप लोग 70 या 80% नंबर हासिल कर सकते हैं। अब होगा ये कि आप लोगों ने जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की जो वीडियोस हैं वो तो अलग हैं, ये तमाम बोर्ड्स के लिए पंजाब, फेडरल, जो जो किताबें ये फ़र्स्ट ईयर की पढ़ाई जाती हैं इसमें जित, ये जितनी एक्सरसाइजेज हैं ये कर कर आप लोग काफ़ी अच्छी परसेंटेज हासिल कर सकते हैं। अब इसमें रिस्क फैक्टर थोड़ा कम हो जाएगा। जिन बच्चों को ये डर था कि अगर हम स्पेसिफिकली वो क्वेश्चन करें तो ना आए तो क्या होगा, तो थोड़ा रिस्क फैक्टर कम हो जाएगा। चैप्टर वन की जो आपने काम लाजमी तैयार करना है वो ये करना है कि आपने एग्जाम्पल्स करनी है इरेशनल नंबर वाली, जिसमें under root two is irrational, under root three is irrational, या under root n, any kind of prime number is irrational. Plus आपने एक्सरसाइज 1.3 पूरी कर लेनी है। अब ये एक्सरसाइज 1.3 का मतलब है कि कंप्लीट करनी है। इसके बाद बच्चों आपने चैप्टर नंबर टू में 2.4, 2.5 और 2.8 कर लेनी है, ठीक है, 2.7 ये नहीं है, तो ये 2.4, 2.5 और 2.8 मुकम्मल कर लेनी है तैयार। चैप्टर नंबर थ्री में आपने एक्सरसाइज 3.3 से लेकर 3.5 तक तमाम एक्सरसाइजेस करनी है और इसमें 14 मार्क्स का पेपर यहाँ से पिक होता है। 14 मार्क्स काफ़ी ज़्यादा नंबर है जो कि अगर आप लोग देखें तो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बनते हैं, राइट। तो 14 मार्क्स का जो पेपर है वो आप लोगों का थ्री चैप्टर में से पिक होगा, 3.3 से लेकर 3.5 तक, तो दे आर वेरी इंपॉर्टेंट और कोई भी क्वेश्चन इसमें मिस नहीं करना, राइट। एक पार्ट भी मिस नहीं करना। अगर रैंक वाले क्वेश्चन के तीन पार्ट्स हैं तो वो तीन के तीन करके जाएं, plus examples, right, plus examples. इसके बाद बच्चों आप लोग आ जाएंगे चैप्टर फोर पे। चैप्टर नंबर फोर की जो एक्सरसाइज 4.3 से लेकर 4.9 तक तमाम एक्सरसाइजेस करेंगे आप लोग, 4.4, 4.5, 4.6, specially 4.6 is very very important, बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है 4.6 अप टिल 4.9। चैप्टर नंबर फाइव में आपने 5.2 एंड 3 कर लें, राइट। चैप्टर सिक्स में वर्ड प्रॉब्लम्स के अलावा सारा कर लें, वर्ड प्रॉब्लम्स को आप लोग छोड़ दें, बाकी वर्ड प्रॉब्लम्स के अलावा आप सारा कर लें। वर्ड प्रॉब्लम्स को अगर आप लीव भी कर देंगे तो मसला नहीं होगा।
इंशाल्लाह। लेकिन चैप्टर सिक्स इतना इंपॉर्टेंट है कि जब मैं पढ़ा रहा होता हूँ तो तब भी मैंने इस पर काफ़ी एम्फेसाइज किया होता है कि आप लोगों ने ये करना ही करना है। तो बहुत इंपॉर्टेंट जो है वो ये एक्सरसाइज है और पूरा चैप्टर है इसकी। तो अर्थमेटिक मीन, ज्योमेट्रिक मीन और हार्मोनिक मीन, तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप लोगों ने सबने लाजमी करनी है, राइट। तो सिक्स चैप्टर आपने कंप्लीट करना है, जितना हो सके वो करें। सेवन चैप्टर में आपने 7.2, 7.3 और 7.4 करनी है और 7.6 करनी है, राइट। चैप्टर एट में आपने आ, करना क्या है, 8.3 का जो क्वेश्चन नंबर 9 से लेकर 13 तक है ये तमाम करें। इसमें से एक लॉन्ग आता है, हर पेपर में लॉन्ग आता है। 8.3 क्वेश्चन नंबर 9 से लेकर 13 तक। बाकी 8.2 में आपके पास जो वो क्वेश्चन है जिसमें आपने वो निकालना होता है, टर्म निकालनी होती है इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स वगैरह, इसमें से भी तकरीबन 14 मार्क्स का पेपर आता है चैप्टर 8 में से। तो अगर किसी बच्चे के पास टाइम है तो वो चैप्टर एट फोर कंप्लीट करे, तीन एक्सरसाइजेज हैं, फोर्टीन मार्क्स के पेपर के लिए। चैप्टर नाइन में से 9.3 और 9.4 करें बस। चैप्टर 10 में से 10.2 से लेकर 10.4 तक करें। चैप्टर 11 में आपने जस्ट 11.2 कर लें। चैप्टर 12 में आपने 12.6 से लेकर 8 तक कर लें, 12.6 से लेकर एट तक, राइट। और चैप्टर 13 में 13.1 से लेकर 13.2 तक सारा करें। और चैप्टर फोर फोर्टीन कंप्लीट करें। चैप्टर फोर्टीन में आपने एक लफ्ज़ भी नहीं छोड़ना, ख़ास तौर पे इसके last two questions, last two questions chapter और question number ten, question number seven, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर थ्री, टेन वाला जो है ये सब इंपॉर्टेंट है। तो ये आपके पास कंप्लीट पैकेज है। अगर आप लोग ये तमाम क्वेश्चंस कर लेते हैं तो आप लोगों को काफ़ी हेल्प आ जाएगी, आ, हो जाएगी पेपर के लिए, राइट। तो best of luck for your papers. और अगर आप लोग ये एक्सरसाइज करें तो इंशाल्लाह सेवेंटी फाइव एटी परसेंट सिक्योर हो जाएंगे। और जारी बात है जितनी मेहनत करेंगे उतने नंबर्स मिलेंगे।